Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने realme 9 Pro के फ़ोन में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे। हालांकि आपके फ़ोन में ये सेटिंग नहीं दी हुई है, इसलिए आप लोगों को एक एप्लीकेशन मैं आप लोगों को सजेस्ट कर रहा हूँ। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है कॉल रिकॉर्डर और क्यूब ए सी आर। क्यूब ए सी आर सिर्फ लिखकर सर्च करेंगे, आप लोगों को यही एप्लीकेशन दिखाई देगा। दस मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। काफ़ी लोगों के फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग की प्रॉब्लम होती है, इसलिए आप भी डाउनलोड कर लीजिए और ओपन करिए। नेक्स्ट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे ग्रांट परमिशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे परमिशन मांगी जाती है, अलाउ पर क्लिक करके परमिशन दे देनी है। सारी परमिशन आप लोगों को यहाँ पे दे देनी है। इसके बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। अब नीचे की तरफ अनेबल ऐप कनेक्टर का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे नीचे इंस्टॉल सर्विस का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। इंस्टॉल सर्विस पर क्लिक करने के बाद click cube A C R app connector का ऑप्शन, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे ये दोनों सेटिंग ऑन ऑफ हैं तो इनको यहाँ से ऑन कर लीजिए, सिर्फ ऊपर वाले को ऑन कर लीजिए। इसके बाद आप लोगों को अपने फ़ोन में बैक आ जाना है। यहाँ पे बैक आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। ओके कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, ओके कंटिन्यू का ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे नो थैंक्स का ऑप्शन दिखाई देगा लेफ्ट साइड में, नो थैंक्स के ऑप्शन पर क्लिक करके ओके गॉट इट पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पे आपको फ़ोन का ऑप्शन दिखाई देगा, फ़ोन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फ़ोन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर आपका फ़ोन डायलर ओपन हो जाता है तो यहाँ पे आपको बैक आना है। अगर आपने इस एप्लीकेशन का यूज किया है तो यहाँ पे आप लोगों को सारी कॉल रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाती है। और कुछ बेसिक जो इन्फॉर्मेशन बेसिक बेसिक सेटिंग होती है, जो कि हम यहाँ पे लेफ्ट साइड में ऊपर की तरफ देखेंगे, यहाँ पे थ्री लाइन है, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे। इस थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे तीसरा नंबर पर, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। ऑटो स्टार्ट रिकॉर्डिंग आपके फ़ोन में ऑन रहना चाहिए। अब इसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को फ़ोन ऑटो रिकॉर्डिंग डिले का ऑप्शन दिखाई देगा। आप लोग यहाँ से डिले सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को जीरो जीरो कर देना है। यहाँ पे चार सेकंड है सेट, यहाँ देख सकते हैं। अगर आप इसको जीरो जीरो कर देते तो आपके फ़ोन में जैसी कॉल आती है या कॉल जाती है, ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होना तुरंत चालू हो जाता है। तो इस तरीके से कुछ बेसिक सेटिंग आपके फ़ोन में ऑन रहनी चाहिए, तभी ये फ़ोन जो है एप्लीकेशन आपके फ़ोन में प्रॉपरली वर्क करता है। तो गाइस इस तरीके से आप अपने फ़ोन में बिना सेटिंग में गए और जो इस एप्लीकेशन की मदद से ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।